हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। आपके अपने यूट्यूब चैनल पे मैं रवि आप लोगों का स्वागत करता हूँ। दोस्तों, एक हम वीडियो देख रहे थे, उसमें सर बता रहे थे कि मैं चैनल का नाम नहीं लेना चाहता, उसमें बता रहे थे सर कि एक से दो तीन किताब पढ़कर आप 67वीं bpsc पास कर सकते हैं। तो आप अगर सिविल सेवा की तैयारी करना चाहते हैं या कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं एक धोखा का यह कारण बन जाता है। देखिए दोस्तों, पहले का शेड्यूल था कि जो आप एक से दो किताब, तीन किताब, चार किताब जो पढ़ के जाते थे और वो आप पास कर जाते थे। बाकी यह bpsc यहाँ पे अप टू डेट होते जा रही है दिन पर दिन। यह bpsc यूपीएससी के समानांतर काम करने में समाहित हो रही है, तो आपको कहीं ना कहीं पे धोखा का कारण बन जाता है। तो सबसे पहले आपका जो बेस है उसको क्लियर कर कर चलना होगा। बेस अगर अच्छा नहीं बनाएंगे तो क्या हो सकता है। देखिए, अगर एक एग्जाम्पल देता हूँ, आप घर बनाते हैं तो घर के नीचे क्या दिया जाता है? पिलर देते हैं, कुर्सी देते हैं। तो यह पिलर और कुर्सी 10 इंची 15 इंची का होता है। 15 इंची का पिलर देते हैं, 15 इंची का कुर्सी देते हैं, बहुत लोग 10 इंची का देते हैं। लेकिन पिलर के जो ऊपर बना होता है, अधिक लोग बनाते हैं 5 इंची का। क्यों बनाते हैं? कभी आपने सोचा कि नीचे 10 इंची क्यों दिए, ऊपर 5 इंची क्यों दिए? क्योंकि अगर नीचे मजबूत है तो ऊपर आप थोड़ा अगर मटेरियल ये सब कम दिए तो कुछ नहीं होगा। नीचे मजबूत है तो ऊपर वाला ढहेगा नहीं, वो रह जाएगा। लेकिन नीचे कमजोर है, अगर आप ऊपर बना लिए मजबूत, अगर नीचे वाला गिर गया तो ऊपर वाला ऑटोमेटिक है कि गिर जाएगा। तो वैसा ही है, आप बेस क्लियर नहीं किए, आप दो किताब तीन किताब पढ़ने के लिए तैयार हैं। तो सबसे पहले आप बेस क्लियर कीजिए, बेस को समझिए। तो बेस समझने के लिए, बेस को पढ़ने के लिए हिस्ट्री में कैसे बेस बनाएं, तो सबसे पहले आपको हिस्ट्री का किताब जो कि एनसीईआरटी 6 से 12th का आपको पढ़ना पड़ेगा बेस को बनाने के लिए। 6 से 12th का एनसीईआरटी पढ़ते हैं, बहुत आसान भाषा में लिखा गया है, बहुत फैक्ट वाइज लिखा गया है। अगर आप पढ़ेंगे तो आपको बहुत नॉलेज होगा। सिर्फ पढ़ना सिर्फ रीडिंग देना नहीं, उसमें से एक बार पढ़िएगा, दो बार पढ़िएगा, तीसरा बार में कोशिश कीजिएगा अंडरलाइन करने का, चौथा बार में पढ़िएगा तो कोशिश कीजिएगा नोट डाउन करने का, ठीक है। तो एक बार में तो समझ में नहीं आता है, दूसरा बार पढ़ेंगे तो कुछ रहेगा ध्यान में, कुछ नहीं रहेगा, और तीसरा बार पढ़ेंगे तो एक पेंसिल या पेन लेंगे, उसको अंडरलाइन करेंगे, और चौथा बार पढ़ेंगे तो उसको नोट डाउन करेंगे। जो जो आपके इम्पोर्टेंट टॉपिक है उसको नोट डाउन करेंगे, उसको टिक लगाने का प्रयास करेंगे और उसको एक कॉपी में उतारने का भी प्रयास करेंगे, ताकि जो किताब सिक्स से ट्वेल्थ तक का इतना हो जाएगा तो एक छोटा सा कॉपी लेंगे, उसमें एकत्रित करने का प्रयास करेंगे और वही आपको काम देगा। ठीक है दोस्तों, अगर आप ये नहीं करेंगे तो एग्ज़ाम हॉल में बहुत कन्फ्यूजन पैदा होगा, और कन्फ्यूजन पैदा होगा तो आसान प्रश्न को आप गलती कर लेंगे। अगर आसान प्रश्न गलती हो जाता है तो आप सिलेक्शन से बाहर निकल जाते हैं। देखिए एक फार्मूला, जैसे कि आसान प्रश्न कोई अगर 50 सही कर रहा है, अगर आप 50 में से 35 सही कर रहे हैं तो उनसे आप, आपसे वह लीड ले चुके हैं, तो वो निकल जाएंगे, आप अटक जाइएगा, आप बाहर उससे निकल जाइएगा। तो इसलिए सबसे पहले बेस के ऊपर काम कीजिए। ठीक है दोस्तों, अगर वो 50 सही कर रहे हैं तो आप भी 50 को सही करना होगा। अगर वो भी 50, आप भी 50, अगर 50 के ऊपर 10 2 4 क्वेश्चन आप सही कर देते हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाता है। जो कि इस बार देखा गया था bpsc का कटअप 108 चला गया था, तो हम लोगों को 110, 115 का टारगेट लेकर चलना होगा, तभी हम लोग क्वालिफाई कर सकते हैं। पहले का ट्रेंड था 100 का टारगेट आप लेकर चलते थे, आप पास हो जाते थे। बाकी जिस तरह से bpsc अप टू डेट हो रहा है दिन पर दिन, यूपीएससी की वह नकल कर रहा है, यूपीएससी की तरह वह चल रहा है, तो आपको भी उसी दिशा की ओर चलना होगा, न कि आपको फैक्ट वाइज यानी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रटना होगा। तो ये सब आप भूल जाइए। यहाँ पे आपको प्री भी देना है, मेंस भी देना है। तो ऐसे पढ़िए कि अगर पीटी पास कर गए तो मेंस के लिए आपका चयनित हो तो आप वहाँ भी पास करें। आप प्री निकाल लिए, ठीक है, और मेंस निकालवे नहीं किए तो क्या फ़ायदा। फिर आप प्री में आ गए, एक बार प्री कई, कई वर्षों के बाद निकला और फिर प्री निकल, निकलने के बाद मेंस में गए तो मेंस हो ही नहीं पाया, फिर आ गए प्री में, प्री में फिर पाँच साल लगा दिए तो आपका तो ज़िंदगी बीत गया, इसी प्री मेंस, प्री मेंस में ज़िंदगी बीत गया। तो आप सबसे पहले बेस को कंप्लीट करेंगे तो बेस पर आपको काम करना होगा, तभी आप सफल हो सकते हैं।